शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें हमारी क्लास के मुकामले में कोई क्लास नहीं ओके राज तुम्हें तुम्हें तुम्हारा क्लास मुबारक हो लेकिन सुदो आज के बाद कभी मेरे पीछे मत आना कभी नहीं आऊंगी कि इस घर की तरफ कभी नहीं देखना कभी नहीं देखूंगी एक्सक्यूज मी येस जिसके लिए तुमने मुझे ठुकरा दिया क्या मैं जान सकती हूं कि वला की गल कौन है ओ जानना चाहती हो येस कि सुन्दर्दाज जी बता दूं अरो पतलाइए ना इतना पूछते कहे हैं हां सुन्दाज ठीक कहता है सुन्दर्दाज आलभेज ठीक कहता है ठीक बुरा है क्यों नानी बता दूं मामा बता दूं हां बतला दो सुन्दर्दाज जी जो में लिए सब कुछ है उसका नाम है जीया पुर्दाज बत्तमीद किया मैं टारिंग अब तुम जाओ ले ले रुख जो रुख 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 यहां इंंसुरंस वाला वाला ने चाहती किवो तूम यां देख ले तुम रूबक्ष रुख रुख हुआ breaths लेकिन अब मैं बिल्कुल ठीक हूं सुने ना डाली तुम पांच-छे मिनिट लिए जरा घूम के आजाना ना वहना बहुत गरबर हो जाएगी प्लीज स्वीजार्ट यह अंडेस्टेंड नो प्लीज गुट आडिया गुट आडिया इंशुर्स ओले गया गया एक ही था एक आया है एक आने वाला है दो है दो है चलो नो डॉलिंग चाहिए काश काश में पल दो पल तुम्हार से और गुजर सकता अरे क्यों मेरी जुदाय की जखम ओपन नमाख चड़क रहे हूं ओके बाई जाओना जाओना मैं तो तुम्हें बारादार मेना भिषता था इतना शांदान मकाम कैसे खरीद ले डालिंग इंशुरंस से इंशुरंस से मेरे एक्सिडेंट हो गया था ना अरे कहा चुड़ लगी अंदरू नी लेकिन आप मैं बिल्कुल ठेक हो फिकर की बात नहीं यह कौन है? माइ मेड मरिया क्या हम दोनों अकेले में थोड़ी देरें? अफकोस अफकोस मरिया यह फूल मेरे बेडरूमें रख देना यह क्यों अफकोस मुझे तुमसे एक बहुत जरूरी बात करनी है हाँ हाँ जरूर बोलो ना मामा मिया हाशा तुम अब भी कयामत लगती हो ओ सुनी तुम कुछ जरूरी बात करने वाले थे ना हाँ ऐसा है कि कर ना जब तुम्हे देखा ना तो देखता ही रह गया फैसला कर लिया कि तुम और जिया इंडिया आजाओ जिया को अच्छे कॉलेज में दाखिल करवा देंगे तुम्हारे लिए मकान और गाड़ी ले दूँगा हफते में दो तीन बर मिलना आय करूँगा और कभी-कभी तो सेटेर नाइट को भी अच्छा कैसे लगा में रप्लय है क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ अच्छा उननीस साल तक अपने जज़बादों को सिने में दबा कर रखा है पुमसे बता शनी उता! इभर! कवा! कवा! तग्या! क्या हो? नहीं नहीं… नाकुन के दिशान पड़ेंगे. बीबी को समझाना मुश्कील सब्सक्राइगा. बहुत लड़ाक हुए. I don't care. Ayo. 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 तुम दिवानी हो गएग हो. छोड़े. मैं दिवानी हो गई हूँ. 19 साल के दूरी करने मुझको पूरी ने छोड़ूंगी, Here comes some love girl अच्छा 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 कंट्रोल अच्छा अच्छा एच्छा अच्छा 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 मैं आप कान्ट्रोल करनेक एक तरीका है क्या... तुम पॉर्ण यहां से चले जाओ पुछले दरवाजे से बाक ढूर कंबाल है किया दॉछ दरवाजे से आ गया वहां से चलते हैं पुछ लूट अनुट यूट यूट पोछिलो ए यह तो बॉच्छ लो बीवी मारेगी ना पाउज दिया है पाउज दिया है अब गाड हलो मिस्स बिठानिया मिस्स कुमार क्या खूबसूरत करें आपका क्या मैं अंदर आ सकती है यह आप वह वेल मिस्स बिठानिया हम इंडियन वाइव्स ने एक मीटिंग रखी है और हम सब चाहती है कि ग्रेट मदर का मानपत्र आपको ही मिले मुझे वैसे कुछ औरते हैं जिनकी राय मिस्स चौधरी के हक में है मिस्स चौधरी को दे दीजी ना मुझे को इतरास नहीं कैसी बाते कर रही है क्या मैं नहीं जानती कि आपने कितनी मुसीबते चेली है यह तो आपका हक है मिस्स बिठानिया and you just don't worry हम सभी की राय आपके हक में ही है वैसे मैं आपको इस मीटिंग में इन्वाइट करने के लिए आई कि आप आना जरूर आउंगी क्यों नहीं आउंगी आप मुझे इतनी बड़ी इज़त दे रही है मुझे मान पत्र दे रही है मैं क्यों नहीं आउंगी अच्छा बागी बात है हम लोग मीटिंग में कर लेंगे मैं स्कॉर क्या हुआ आपके तब यह ठीक नहीं है क्या मैं क्यों करूं मस्मुझे थुप्वड़ी से आराम की जरूरत है अच्छा मिस्स कुमार मुझसे एक बहुत बड़े गलती होने वाली थी अच्छा हुआ हम लोग बच गए बाल बच गए लेकिन हुआ क्या वो क्या है कि हमारे मौरिशिस में एक रिवाज है जो महमान बिन बुलाए आये उसे हम पिछले दरवाजे से बिदा करते हैं अच्छा मगर ऐसा क्यों वो इसलिए कि बिना बुलाए महमान जिस दरवाजे से आये अगर हम वापस उसे उसे दरवाजे से बिदा करें तो बहुत बैड लग होता है अफशकन होता है मुझे मालूम है आपको बुरा ज़रू लगेगा लेकिन आपको वापस इसे दरवाजे से गये ना तो बहुत यानि कि बहुत ही बुरा हो जाएगा आच्छा ने ने तो फिर मैं पीछे के दरवाजे से चली जाऊंगी आइए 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 यह से आइए पान हजरू होगे पहले तुम मुझे अंदर ही नहीं लिया और अब अंदर इसे घसीट रही है जैसे कि मैं बाहर खाणाना तो कोई चोरी कर लेगा कुमार डालिक मैं तुम्हें क्या बता हूँ कि इंशुरूस वाले ने मुझे कितना परुशान कर रखा था करनाच जब मैंने तुम्हें देखा तुम बिलकुई चौजगी का चांद लग रही थी ओ यू नूटी बॉइ मेरे पास एक बहुत अच्छा प्लान है कैसा प्लान पहले इन कागजाद पर दस्तक्त कर दो यह क्या है मैंने अपनी एक कंपनी के सारे शेर तुम्हारे नाम कर दी है अगर मुझे कुछ हो गया मेरा मतलब अगर मुझे कुछ हो गया तो जिंदगी भर तुम्हें और जिया को पत्लीव नहीं होगी अगर मुझे कुछ हो गया तुम्हें पत्लीव नहीं होगी क्या रादा है? बड़ा नेक रादा है तुम्हे फॉरन अपनी वाइफ को तलाग देना होगा और फॉरन मुझसे जादे करनी होगी ने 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 ये तो बहुती डेंजरस इरादा है ऐसा खाब कभी मत देख रहा है यह मैं देखो, देखो नो डार्लिंग एसा करते हें हम दोनों मिलकर ना मेरा ये खॉब तुम्हारी वाइफ को बता देते है प्लीज. ऐसा ने करना अगर तुम्हें डर लग रह तो मैं मेगा जी को बता देती हूं ऐसा नहा करना अगर तुम्हें अशकिए तो मैरे भी बिबर चिति चिति करतेगी लेकिन कुमार डार्लिंग, अब मैं तुम्हारी बगार एक पल भी नहीं रह सकती, मुझे भी तो नाम चाहिए, इज़त चाहिए, मेरी बेटी के बाप चाहिए, खाम बोलो ना डार्लिंग, वरना मैं शोर बचा दूँ में अजिया, अगर तुम चाहो, तो मैं तुम्हें मिलने हर महिने मोरे शेशाओंगा, उनिस साल के बाद आब आए हो जालिम, और अब तुम महिने की बात कर रहे हो, नहीं, अब मैं तुम्हारी बगर एक पल भी नहीं रह सकती, तलाग दो, शादी करो, तलाग दो, शादी करो, रिभताएंबोरी फागल हो जाओंगी, अगर एक पल के लिए भीग तुमिहां और रोके तो, मैं जाओ, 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 MAR प्लीज जाओ, जलिजओ, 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 जाओ, जाओ, ऑफ है करद से को लोगर्प यार मैंने तो बहुत चुमक रहा है गल्स यह मिलकर क्याm तूब बता रहा है लाल लेटे के निशान लगवें अरे बाप्रे सही है और क्या ख्यां। यह यह तो बता ने गल्रों निशान पता हुआ की तरह तूट पड़ी मुझ पर बुरा हाल कर दिया वह अपने नाखुनों से मेरे घालों पर प्रेम गीत लिखना चाहती थी क्या वात कर रहा है अरे चानते हो अगर वह ऐसा कर देती ना तो मेरी बीवी को इस गीत का मतलब 19 साल तक नहीं समझा पाता करेले की तरह चील डाल ये उ जिए और मेरे लिए ही मरती है आज तक हुषभ से कुछ ही मांगा आज जो इसका था क्या मैंध करो तर देना तलाक तूबी patercómo आन्ले तुमने आज शर्म के मारे हमारा सर नीचा कर दिया सॉरी मामा ऐसा क्या कर दिया मैंने राज तुम्हें जिया की तरफ बढ़ते हुए कदमों को रोकना पड़ेगा मगर क्यों वह हमारे क्लास की नहीं है ओ मामी जिया और मेरे बीच एक क्लास का से आ गया जिया का वो ओ माई गॉड यह तो मैंने कभी सोचा ही नहीं सोने के जेवर में हीरा जड़ा जाता है रास्ते का पथर नहीं मामा अप्शा ठीक कह रही है क्यों नानी बेटे अपने बच्चों के लिए बड़े बुजग जो भी फैसला करते हैं वह कभी घलत नहीं होता मतलब जिया से रिष्टा कट सिर्फ इतना ही नहीं उसे तुम इस घर में बुलाओ और हम सब के सामने उसकी बेज़ती करो ताकि वो हमारी बहु बनने के ख्वाब देखन चोड़ दे यो राइट मामा हम तीनों के बीज़ उसकी बेज़ती करने में मज़ा नहीं आएगा दस बीज दोस्तों को बुलाओ निशा को भी बुलाओ फिर मैं सब के सामने उसको समझा दूंगा उसका क्लास क्या है राजबाबा आफ्टर आल आपके क्लास के सामने जिया का ख्याल अपने दिल से निकाल दीजिए और वो आए ना आए सेट धनराज अपनी बीटी के साथ आचुके हैं वो देखिये तो इसकी तो मुस्कुराहिट भी उचे क्लास की है और हम तो कहता हूं कि जिया को छोड़िए और इसके बारे में सोचिए इसकी तो सोच रहा हू पहले जिया को आने दो पुराना रिष्टा तोड़ूगा फिर नया रिष्टा जोड़ूगा अपर राज बाबा बुले हैं हाई क्लास सुर में बिल्कुल हमारे सुर में जा रहे हैं और डॉंट वरी जिया को आने दीजिए असको हाई राज सौरी राज जर्देर हो गई जिस क्लास की आप हैं उन्हें देर होई जाती है राज तो क्या तुमने मुझे यहां मेरा क्लास समझाने के लिए बुलाया है नो तुम्हारा क्लास तो लो है ही इनका क्लास कितना उचा है यही समझाने के लिए तुम्हें यहां बुलाया येस ज आए लेकिन सुनो आज के बाद कभी मेरे पीछे मत आना कभी नहीं आऊंगी इस घर की तरफ कभी नहीं देखना कभी नहीं देखूंगी एक्सक्यूज मी येस जिसके लिए तुमने मुझे ठुकरा दिया क्या मैं जान सकती हो कि वह लगी कौन है ओ जानना चाहती हो येस कि सुन्दर्दास जी बता दूं अरा पतलाइए ना इतना पूछते कहे हैं हां सुर्दास ठीक कहता है नहीं सुन्दर्दास ठीक कहता है हां सुन्दर्दास आलभेश ठीक कहता है और नौनवेश नहीं कहता है ठीक बुरा है क्यों नानी बता दूं कि मामा बता दूं हां बतला दूं सुन्दर्दास जी जो में लिए सब कुछ है उसका नाम है जीया राज बत्तमीज यह क्या हो रहा है होनों कि जे मेरी बेटी का क्या होगा कुछ नहीं होगा त्लब ऐसे होगा बाद में कि कि अध्याइब अब पिजे अरे लिजे ना क्या सोचते हैं अरे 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 सेट जी कहें को टेंसल लेते हैं ऐसी एक पपी लेने से कोई किसी का थोड़ी हो जाता है अरे मुझे तो मेरी बेटी का फ्यूचर बहुत ही खराब नज़र आ रहा है डैडी मॉरिश इसमें एक ताज महल बनवा दो और मुझे उसमें दफना दो और उसका नाम रख दो राज महल अरा बंडफोल क्या फैंटास्टिक आइडिया थे निसा बेवी ने लोग इंडिया में चाह जहां की महपत देखने के लिए ताज महल जाते हैं अब मॉरिशस में निशा और राज की महपत देखने राज महल जाएंगे मेरी बेटी राज के इश्क में दफन होना चाहती है और तुह हां मिलाई जा रहा है निकाल अरे वही बेचके तो सूट खरीदा हूं सूट निकाल अरे सूट के निश्चे कुछ नहीं है कुछ भी नहीं है क्या मतलब अरे हम सच कहता हूं आप तो जनते हैं सुन्दर दास डूइस ठीक बोलता है और नॉंविच नहीं खाता है मेरी बेटी की शादी के लिए मैं क्या करूं मेरी कूँ समझ मनिया राइप ऑप अच्छा आयटी आयई है अब गटनीया को जनते हैं नहीं तो हम भी नहीं जनते हों क्या मतलब अरे कोई भी नहीं जनते हैं यह मिसेस इस लोचे में से हम ऐसे ऐसे कीड़े निकालूंगा कि मिसेस बेटा निये चक्तर खाके गिर जाएंगी अरे वा भई वा तुमने तो मेरा दिल खुश कर दिया अभी थोड़ा देर पहले आप हमरे कप्रे उतार रहते नहीं वो तो क्या है बेटी की शाजी के लिए अरे कहे को अरे हमारे रहते हैं अप तो जनते हैं सुनते था साल्वेस ठीक बोलता है नॉनवेज नहीं खाता है लेकिन दभी पीता है यह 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 जा टूब जिया प्लीज और मैंसे क्या को हूँ कि आप कौन बोल रहे हैं जी राज राज जिया तुम्हारे लिए किसी राज को फोन है हालो राज हाँ मैं तुम्हें बाबी फोन करते हूं जरूर करना वना कुल तुम्हारे घर में घुछ के तुम्हारी मम्मी के सामने मैं तुम्हारी पप्पी ले लूँगा जिया, यह राज कौन है? अ फ्रेंड, ममा अ फ्रेंड? अ गुड फ्रेंड? येस ममा इस राज को तुम कब से जानती हो? केजी क्लास से केजी क्लास से? और अमें पता ही नहीं? इस राज, डियू लाइक हीम? इस राज, यह किसी से प्यार करने लगी है, अले, कल तक तो यह चोटी सी, ननी सी, प्यारी सी, गुडिया जैसी थी, बेबी, यह राज, यह किस फैमली का है? मिस्स चॉजरी का ग्रांसन है, ममा इंपॉसिबल क्या इंपॉसिबल है, ममा? जिया, अब मैं, मरिया, जॉनी भाई, अब मैं ऐसे कैसे समझाओ कि क्या इंपॉसिबल है? तुम्हारी ममी ठीक कहती, बेटा यह इंपॉसिबल है, वो लोग बड़े आदमी हैं हाँ, उन्चे क्लास की लोग हैं, हमारे जैसे लोगों को तो बहुत छोटा समझते हैं, जिया, मिस्स चॉजरी है ना, बहुत प्रे, उनके तो नाम से लोगों को डर लगता है, क्यो मरिया, डर लगता है? जाने भाई, डर लगता है, मेरी समझ में यह नहीं आता कि मिस्स चॉजरी इंसान है या आटम बाउम, जो आपने इतना डर रहें? अरे, वो एक खामोश आटम बाउम है, अगर उन्हें छेडा तो बम फट भी सकता है, क्यों जाने भाई फट सकता है? बिलकुल फट सकता है, बिलकुल फट सकता है, ऐसा कुछ नहीं होगा ममा. ऐसा ही होगा जिया मैं तो कहती हूँ तुम राज को बोजा बेटा तुम ब्रिटानिया फैमिली की गलौती बेटी हो तुम्हारे पापा की शेहिद होने के बाद उनकी फैमिली आज तक हमें इंडिया से पैसे बेश कर हमारी परवरिश कर रही है आखर उनका भी तो कोई हग हमारे उपर उनसे पुछना भी तो हमारा फर्स बनता है तो ममा इंडिया फोन करो उनसे पूछ लो हां नहीं बेबी शादी ब्याहा का मामला है इतनी जल्दी फैसला थोड़ी नहीं हो सकता है क्यों जानी भाई नहीं हो सकता है नहीं हो सकता है मामा मैंने राज से वादा कि आज मैं आपके हान ले करी रहोंगी आज ही येस मामा आज ही और अभी ना मुम्किन मगर क्यों एक बार कह दिया ना मुम्किन अब अगर तुमने मुझे मजबूर किया तो समझ लो मेरी तुम्हारी कटी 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 मामा मामा मामादा तुमने मुम्किन